उत्तराखंड एक प्रत्याशी ऐसा रहा जो काफी चर्चाओं में रहा। हम बात कर रहे हैं बॉबी पवार की। बॉबी पवार हमारे साथ हैं। आज निर्णय होना है इन लोकसभा सीटों का, तो बॉबी पवार क्या सोचते हैं और क्या लगता है उन्हें? बॉबी पवार साहब, आपको क्या लगता है कि आपने चुनाव लड़ा, क्या टिहरी टिहरी जिस जिस तरह आपने चुनाव लड़ा, वहाँ की जो जनता थी उसने उतना प्यार आपको दिया?
देखिए, नॉमिनेशन से लेकर पूरे चुनाव प्रचार प्रसार में जो जनता का प्यार रहा, तो कहीं ना कहीं उससे लगता है कि जनता बदलाव का मन बना चुकी थी। अब जो हमने मुद्दे उठाए वो स्थानीय मुद्दे थे, वो मुद्दे इस उत्तराखंड से जुड़े हुए मुद्दे थे, इसलिए जनता का भरपूर प्यार भी मिला। अब आज किस्मत खुलनी है, वोटिंग में कितना तब्दील हुआ है, तो जो भी होगा, खैर जनता जनार्दन ने जो आशीर्वाद दिया होगा उसे प्रसाद स्वरूप ग्रहण करके आगे बढ़ा जाएगा। हम संघर्षों से निकले हुए लोग हैं और संघर्ष ही करते रहेंगे। बाकी उम्मीद है कि जिस हिसाब का जो रुझान था, जो पहाड़ों की आठ विधानसभाएं हैं, उन विधानसभाओं में बड़ा अच्छा रुझान है और उम्मीद है कि आठों विधानसभाओं में लगभग हम आगे रहेंगे। और बावजूद उसके जो शहर का जो वोट है वो साइलेंट वोट है। अब वो साइलेंट वोट तय करेगा कि किसे जीतना है, किसे हारना है।
महारानी राज्य लक्ष्मी शाह तीन बार से सांसद हैं टिहरी से, और एक बार फिर से जो रुझान दिखा रहे हैं, एक बार फिर से उनको जीता हुआ दिखाया जा रहा है, तो क्या कहेंगे एग्जिट पोल को लेकर के जिस तरह से रुझान सामने आया?
देखिए, एग्जिट पोल अगर मैं कहूँ तो चुनाव का जो माहौल था, लोगों के अंदर जो भावनाएं थी, उसके बिल्कुल उलट है। अब एग्जिट पोल क्या उसका ये असर है जो बाद में जो सुप्रीम कोर्ट ने भी पूछा था कि ये वोटिंग परसेंटेज जो बढ़ा है वो क्यों बढ़ा है, क्या इसका असर है कि वो एग्जिट पोल में सरकार दिखा रहे हैं, 400 पार दिखा रहे हैं। अगर चुनाव माहौल की बात करें तो हम दिन रात ग्राउंड पर थे, हमने पूरा माहौल देखा है, माहौल बिल्कुल उलट था और माहौल बिल्कुल भाजपा के खिलाफ था।
अच्छा बॉबी, जिस तरह से आपने मुद्दे उठाए थे चुनाव में बेरोजगारी के, चुनाव तो समाप्त हो चुका है, इसके बाद क्या है आपकी रणनीति? क्योंकि दोनों बड़ी पार्टियों के खिलाफ आपने चुनाव लड़ा था, कांग्रेस और भारतीय जनता पार्टी, दो का ही कब्जा लगभग उत्तराखंड में रहा है, विधानसभा में हो या फिर लोकसभा में, तो अब आगे की रणनीति क्या है?
देखिए, चुनाव लड़ने तक केवल हमारा ये काम नहीं था, हमने संघर्ष किया, कुछ मांगे रखी, मांगे पूरी नहीं हुई, हम चुनाव मैदान में आए, लोकतांत्रिक तरीके से विरोध किया। अब उसके बाद वो संघर्ष जो चल रहा था वो संघर्ष निरंतर आगे बढ़ेगा। सड़कों से हम संघर्ष करते हैं और अगर ऊपर वाले की कृपा रही, अगर संसद भी पहुंचते हैं तो सड़क से लेकर संसद तक वो संघर्ष जारी रहेगा।
चलिए, हमारे साथ बात करने के लिए बॉबी पवार थे। बॉबी पवार ने टिहरी से निर्दलीय प्रत्याशी के रूप में चुनाव लड़ा था और काफ़ी चर्चाओं में रहे थे। बॉबी पवार और उनके साथियों ने बेरोजगारी को लेकर के चुनाव लड़ा, इसको मुद्दा बनाया और काफ़ी अच्छी संख्या में लोगों ने इनका साथ दिया। अब वो बात और है कि निर्णय क्या आता है। फिलहाल दो से तीन बजे तक स्थिति साफ हो जाएगी कि इस चुनाव में जनता ने किसके सर जीत का ताज पहनाया है। दानिश खान, ABPLIVE, देहरादून।